तो दोस्तों, इस समय इजराइल और ईरान के बीच में जो टेंशन है वो अपने उच्चतम स्तर के ऊपर है और ईरान तो इजराइल के ऊपर हमला कर चुका है, परंतु अब इजराइल भी धमकी दे रहा है कि ईरान को जल्द ही मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। परंतु भारत इस समय दोनों ही पक्षों से शांति बरतने का आग्रह कर रहा है ताकि ईरान और इजराइल की यह जो लड़ाई है वो अन्य देशों तक ना फैले और किसी को नुकसान ना पहुंचे। परंतु इस समय भारत को सबसे ज्यादा फिक्र है अपने लोगों की जो कि इजराइल के अंदर हैं और अभी हाल ही में भारत ने अपने यहां से कुछ लोगों को इजराइल के अंदर भी भेजा था ताकि इजराइल के अंदर वो काम कर सकें। अब इनको लेकर भारत की तरफ से लगातार इजराइल के सामने मुद्दा उठाया जा रहा है कि हमारे नागरिकों का क्या होगा। तो इसको लेकर इजराइल ने भारत को फाइनली गारंटी दे दी है, जिसमें इजराइल के जो राजदूत हैं नाओर गिलोन जी, जब उनसे यह सवाल पूछा गया कि भारतीय नागरिक जो कि इजराइल के अंदर हैं उनका इस युद्ध के समय इजराइल किस प्रकार से ख्याल रख रहा है, तो उसके ऊपर उन्होंने कहा कि इजरायली नागरिक और भारत के जो नागरिक इजराइल के अंदर हैं उनमें इजराइल कोई भी फर्क नहीं समझता है और हम उनको एक इजराइल की तरह ही ट्रीट करते हैं और वो हमारे भाई हैं, यानी सुरक्षा की उनकी गारंटी हमारी है। जिस प्रकार से हम अपने लोगों की सुरक्षा करते हैं ठीक उसी प्रकार से हम इन भारतीय लोगों को भी सुरक्षा देंगे और जब तक इजरायली सेना का एक भी जवान जिंदा है तब तक इन भारतीय लोगों पर इजराइल के अंदर कोई भी आंच नहीं आएगी, चाहे ईरान कितने ही हमले उनके ऊपर ना कर ले। और फिलहाल में भारत सरकार ईरान और इजराइल को शांति बरतने की बार-बार आग्रह कर रही है, परंतु फिर भी इजराइल लगता है कि ईरान के ऊपर हमला करेगा और यह टेंशन और ज्यादा बढ़ जाएगी।